Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज फिर हाजिर मैं एक नई वीडियो के साथ। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि IVA क्या होता है और जब हम शॉपिंग करते हैं तो हमें अपना Finance नंबर, जिसे हम Contribuinte नंबर भी कहते हैं, वो देना क्यों ज़रूरी होता है। क्योंकि मेरे पास बहुत से भाइयों के मैसेज आए हुए थे कि मैम प्लीज़ इसके ऊपर आप वीडियो बना दीजिए, क्योंकि वो पुर्तगाल के अंदर नए हैं और वो नहीं जानते कि Contribuinte क्यों देना चाहिए Shopping Krte Time और IVA क्या होता है। तो इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाई है। तो इससे पहले फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं फ्रेंड्स वीडियो को। तो सबसे पहले मैं बात करूंगी कि IVA होता क्या है। IVA एक टैक्स होता है। जब भी हम किसी पिंगोडोस, कॉन्टिनेंट या कहीं पर भी शॉपिंग करते हैं तो वहाँ पर हमें कुछ टैक्स पे एक्स्ट्रा करना पड़ता है, जो कि हमारे जो अकोमोडेशन से रिलेटेड होती है, जो भी हम ग्रोसरी वगैरह लेकर आते हैं पिंगोडोस से, कॉन्टिनेंट से, लीडल से, वहाँ का जो IVA होता है वो 23% होता है। तो मीन्स ये है कि जब भी हम किसी ग्रोसरी शॉप से शॉपिंग करते हैं, कहीं से भी शॉपिंग करते हैं, तो हमें कुछ पैसे एक्स्ट्रा देने पड़ते हैं, तो उसे हम IVA कहते हैं। तो इसे हम क्लेम भी कर सकते हैं जब हम irs भरते हैं, क्योंकि अगर ये आप कैसे आप इसे क्लेम कर सकते हैं तो इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई हुई है। आप ऑनलाइन अपने कंप्यूटर या फ़ोन से इसे क्लेम कर सकते हैं और इससे पहले आपको इसे रजिस्टर करना पड़ता है। तो इसे आप रजिस्टर कैसे कर सकते हैं? कुछ कंपनियां होती हैं इसे ऑटोमेटिक रजिस्टर कर देती हैं, लेकिन कुछ कंपनियां इन्हें रजिस्टर नहीं कर, करती। वो आपको अपने Finance पोर्टल पर आईडी पासवर्ड डालकर उन्हें आपको रजिस्टर करना पड़ता है। तो इसके लिए मैंने वीडियो बनाई हुई है, आप मेरे चैनल पर जाकर कंप्लीट फुल वीडियो देख सकते हैं कि आप कैसे रजिस्टर उसे कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं कि Contribuinte नंबर हमें क्यों देना चाहिए Shopping करते समय। तो जब हम Contribuinte नंबर अपना प्रोवाइड करते हैं तो हमारे जो भी एक्टिविटी होती है परचेजिंग से रिलेटेड कि हमने कितने का सामान खरीदा है और कितना हमारा IVA कटा है इसमें, यानी कि कितना हमने जो टैक्स है वो एक्स्ट्रा दिया है, वो सारा शो हो जाता है। तो अगर हम अपना Contribuinte नंबर नहीं देंगे तो वो हमें शो नहीं होगा और ना ही हम उसे क्लेम कर पाएंगे। तो जब भी आप शॉपिंग करते हैं, चाहे आप वो पाँच यूरो की करो, दस यूरो की करो, कितने की भी आप करते हो, तो Contribuinte नंबर आपको ज़रूर प्रोवाइड करना चाहिए। क्योंकि जब आप Contribuinte नंबर प्रोवाइड करेंगे तो आपकी जो भी एक्टिविटी होती है कि कितने का आपने परचेज़ किया है, क्या आपका टैक्स बनता है, तो वो सारा उसके ऊपर शो होता है। तो आप अपने फाइनेंस पोर्टल पर जाकर इसे चेक कर सकते हैं। इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई हुई है, आप इस वीडियो को आप कि आपको Contribuinte नंबर देना चाहिए, क्योंकि जो भी आपका वन ईयर का टैक्स बनता है, जो भी आपने एक्स्ट्रा पैसे पे किए हैं, तो वो आप क्लेम कर सकते हैं। तो उसे आप तभी क्लेम कर पाएंगे जब आप अपना Contribuinte नंबर देंगे। और Contribuinte नंबर देने के बाद <clears throat> हर मंथ में आप अपना, या टू मंथ में, या लास्ट ईयर के लास्ट मंथ में भी आप इसे, इन सारी जो भी ट्रांजैक्शंस होती हैं उनको आप रजिस्टर कर सकते हैं। अगर आप मंथली कर लेंगे तो आपका जो बर्डन है वो कम रहेगा, लेकिन अगर आप साल में एक बार करते हैं तो बहुत सारी ट्रांजैक्शंस हो जाती हैं, तो उसको करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है और माइंड में भी नहीं रहता कि आपने कौन सी शॉप से क्या सामान ख़रीदा था और किससे रिलेटेड ख़रीदा था। तो इसलिए मंथली वाइज आप अपनी जो <clears throat> जो भी सामान है वो रजिस्टर करते रहें अपने फाइनेंस पोर्टल पर। तो I hope friends आपको ये सारा चीज़ समझ में आ गई होगी। तो इससे रिलेटेड अगर आपको और भी क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव मैं वीडियोस लेकर आती रहती हूँ, वो आप तक पहुँचती रहे। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.